नमस्कार, आप देख रहे हैं News18 India. मैं हूं आपके साथ प्रीति रघुनंदन। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की परमाणु हमले वाली धमकी को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं। सवाल इसलिए क्योंकि विशेषज्ञों का मानना है कि पुतिन इस वक्त ठीक वैसा ही कर रहे हैं जैसा वियतनाम वॉर में दौरान अमेरिका के राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन ने किया था। निक्सन की इस थ्योरी को मैडमैन थ्योरी करार दिया गया। तो क्या सच में यूक्रेन के खिलाफ पुतिन उसी मैडमैन वाली थ्योरी को अपना रहे हैं जिस थ्योरी को निक्सन ने अपनाया था? देखिए इस रिपोर्ट में।
अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति की राह पर पुतिन, यूक्रेन के खिलाफ वियतनाम वॉर वाला फॉर्मूला जो निक्सन ने किया, क्या वही पुतिन कर रहे हैं? यूक्रेन के खिलाफ जंग में मैडमैन वाली थ्योरी। जंग के मैदान से आई इस चौंकाने वाली खबर की पूरी कहानी हम आपको दिखाएंगे। इससे पहले रूस के राष्ट्रपति पुतिन की उस धमकी को सुन लीजिए जिसे युद्ध की शुरुआत में ही दिया गया था। तब पुतिन ने आगाह करते हुए चेतावनी दी थी, बाहर से जिसने भी दखल देने की कोशिश की, जो भी हमारे रास्ते में आएगा और रूस या उसके नागरिकों को धमकी देने की कोशिश करेगा, उसे तुरंत परिणाम भुगतना होगा। ऐसा परिणाम जो आपने अपने पूरे इतिहास में नहीं देखा होगा। यानी जंग की शुरुआत में ही पुतिन ने इस बात के जरिए दुनिया को धमकाने की कोशिश की थी कि जो भी रूस यूक्रेन जंग में उनके बीच आएगा वो परमाणु हमले का ताप झेलेगा। जो भी यूक्रेन की मदद करने के लिए आगे बढ़ेगा उसे रूस के घातक हमलों का शिकार होना पड़ेगा। लेकिन जंग खिंचती जा रही है और वैसी ही धमकियां लगातार रूस देता आ रहा है। यही वजह है कि अब पुतिन की इस परमाणु हथियारों के इस्तेमाल वाली धमकी को लेकर सवाल उठ रहे हैं। ये सवाल इसलिए उठ रहे हैं क्योंकि विशेषज्ञों ने दावा किया है कि पुतिन वैसा ही कर रहे हैं जैसा वियतनाम वॉर के वक्त अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन ने किया था।
वॉशिंगटन डी सी में आर्म्स कंट्रोल एसोसिएशन के executive director Daryl G Kimball का दावा है कि अगर रूस के अस्तित्व पर खतरा हुआ तो वो परमाणु हथियारों का इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन अभी ऐसा कोई संकेत नहीं मिला है जो इस बात की ओर इशारा कर रहा हो कि Putin वाकई ऐसा कोई कदम उठाने वाले हैं। डेरिल जी किम्बल के मुताबिक रूस और Putin इसलिए ऐसे बयान दे रहे हैं ताकि अमेरिका और नेटो को यूक्रेन में सीधी मिलिट्री कार्रवाई से बाहर रखा जा सके। यानी रूस परमाणु धमकी का प्रोपेगेंडा ठीक वैसे ही कर रहा है जैसा प्रोपेगेंडा कभी अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन ने किया था। यहां समझना यह भी जरूरी है कि आखिर क्यों Putin की थ्योरी को निक्सन की मैडमैन वाली थ्योरी से जोड़ा जा रहा है। उन्नीस सौ इकहत्तर की यह थ्योरी अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन से जुड़ी है। तब वियतनाम युद्ध को खत्म करने के लिए परमाणु हमले की धमकी की खबर फैलाई गई थी। ये प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए अमेरिका के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हेनरी किसिंजर को जिम्मेदारी सौंपी गई थी। तब हेनरी किसिंजर ने उत्तरी वियतनामियों से कहा था कि मैं उन्हें रोक नहीं सकता। निक्सन से लेकर रूस के राष्ट्रपति Putin तक इस मैडमैन वाली क्रोनोलॉजी को एक्सपर्ट यूं ही नहीं मान रहे हैं। मौजूदा वक्त में Putin ने भी दुश्मन देशों के खिलाफ परमाणु हमले वाली प्रोपेगेंडा मशीनरी को सक्रिय कर रखा है। इसे समझने के लिए रूसी सलाहकार दिमित्री पेस्कोव के उस बयान को सुनना होगा जो उन्होंने यूक्रेन के मददगार देश ब्रिटेन के पी एम बोरिस जॉनसन को लेकर किया था। बोरिस, सिर्फ एक हमला और इंग्लैंड तबाह हो जाएगा, हमेशा हमेशा के लिए। हमसे क्यों उलझ रहे हो? संयुक्त राष्ट्र के सीनियर रिसर्चर पावेल पॉडविक की माने तो ऐसी आधारहीन धमकियां समझौते की मेज पर शक्ति को बढ़ाती हैं। जब किसी राज्य का प्रमुख संकेत देता है कि उसके पास परमाणु हथियारों के इस्तेमाल के अलावा कोई चारा नहीं है, तो बातचीत की मेज पर वो अपनी शक्ति को बढ़ाता है। जाहिर है Putin की ये परमाणु धमकियां उन देशों को यूक्रेन से दूर रखने के लिए हैं जो देश यूक्रेन की मदद के लिए लगातार आगे आ रहे हैं। यहां रूस का मकसद एकदम साफ है, वो अपने दुश्मनों के भीतर परमाणु हमले की दहशत पैदा करना चाहता है।